हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है सरकारी जॉब्स पोर्टल यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस video में हम viraj profiles ltd company में आई हुई जॉब की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। और आप लोग को बता दूं कि इनकी ये जो वैकेंसी निकली हुई है, इनके पालघर में स्थापित एक जो प्लांट है एमआईडीसी में, वहीं पर ये वैकेंसी आई हुई है, इसलिए आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। और जो आप लोग की पोस्टिंग है वो भी पालघर के जो इनका वो वर्कशॉप है वहीं पर ही की जाने वाली है। और इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में बताया हुआ है कि जिन कैंडिडेट लोगों का आईटीआई कंप्लीट हो चुका है विभिन्न ट्रेडों के साथ में, तो वे इनके इस campus placement में भाग ले सकते हैं। और ये जो campus placement है रामटेक आईटीआई में लगने वाला है। और इसकी जो डेट एंड एड्रेस क्या होने वाला है वेन्यू का और टाइम क्या होने वाला है, इसके बारे में आगे चल करके डिस्कस करने वाले हैं। और जाने के पहले मैं आपको जो अटे-, जो अटेंडेंस लगाना होगा वो एक वेबसाइट के माध्यम से हम स्टेप बाय स्टेप देखने वाले हैं कि कैसे आप यहाँ पर करेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर जो आप लोग की सैलरी है वो पंद्रह हज़ार से लेकर के अठारह हज़ार तक की ये सीटीसी बन जाएगा। और भी कई जो सुविधाएं और जानकारी है जो कि video में आपको आगे चल करके पता चलने वाला है। एक और बात, अगर आप ऐसी जॉब की इन्फॉर्मेशन पाते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा सकते हैं और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं डेली जॉब अपडेट पाते रहने के लिए। तो ये कंपनी का नेम रहा viraj profiles ltd। और ये कंपनी में क्या वर्क किया जाता है आप चाहें तो video को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं, ये पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है। और जो जॉब का टाइप रहेगा वो परमानेंट बेसिस पर आपकी जॉब होगी ये। और जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो पोस्ट होंगे पालघर के जो इनका जो वर्कशॉप है वहाँ पर, जो मैंने आपको पहले बताया था। अब आगे चलते हैं, जो पोस्ट की डिटेल के बारे में देखा जाए तो पोजीशन रहेगी सर्विस इंजीनियर की। और जो ड्यूटी का टाइम रहेगा वो नौ से दस घंटे अप्रॉक्स होने वाला है, इतने टाइम तक के आपकी ड्यूटी रहेगी। और यहाँ पर सिक्स डे की वर्किंग जॉब है ये एक, ठीक है। तो एक दिन की यहाँ पर आपके लिए छुट्टी रखी गई है। और जो सैलरी के बारे में बात करें अब, तो ये जो सीटीसी है आपका पंद्रह हज़ार से लेकर के अठारह हज़ार तक के बन जाएगा, ये सीटीसी है। लेकिन जो इन हैंड में आप लोग को ग्यारह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में पे किया जाएगा, ठीक है। अब फैसिलिटीज़ की बात करें तो यहाँ पर जो आपको ओवर टाइम अच्छा खासा दे दिया जाएगा, नाइट शिफ्ट का जो अलाउंस है वो भी आपको अलग से मिलेगा यहाँ पर, और कैंटीन की सुविधा मिलेगी और एक रूम की सुविधा आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब आगे चलते हैं, एजुकेशन देखा जाए तो आपका दसवीं या फिर बारहवीं के बाद में आईटीआई पास होना ज़रूरी है। और आईटीआई में आपका जो आपको लोगों को मालूम होगा एनसीबीटी और एससीवीटी होता है, तो एनसीबीटी और एससीवीटी दोनों ही यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं। अब आगे चलते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में देखा जाए तो जो एज लिमिट है वो मिनिमम अठारह साल रखी गई है और मैक्सिमम जो है अप टू थर्टीन ईयर्स यानी कि तीस साल जो मैक्सिमम आयु यहाँ पर रखी गई है। अठारह से तीस साल वाले अप्लाई कर सकते हैं और मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लीकेबल होने वाले हैं। अब यहाँ पर जो campus की जो डेट और वेन्यू एड्रेस देखते हैं, उसके बाद हम उस अटेंडेंस फॉर्म पर भी जाएंगे वेबसाइट के माध्यम से। तो ये जो है आपकी जो campus लगेगा वो चौदह बारह दो हज़ार बीस को लगने वाला है, चौदह दिसंबर को। और यहाँ पर जो एड्रेस ये रहा रामटेक प्राइवेट आईटीआई, ये इसका पूरा एड्रेस लिखा हुआ है, आप चाहें तो video को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पर ही आपको जो अपना इंटरव्यू देने जाना होगा और जो भी होगा आपका वहाँ पर रिटन टेस्ट या फिर इंटरव्यू।
अब आगे चलते हैं तो आ, हम उस फॉर्म पर भी आएंगे। पहले ये देख लीजिए आप, ये जॉब का लोकेशन रहा, ठीक है। तो मैंने नीचे में लिंक देकर रखा है for attendance fill the form before going, ये वाला यहाँ पर आपको आ जाना है और अप्लाई करना होगा आपको यहाँ पर। पहले अप्लाई नहीं, बेसिकली ये एक जो फॉर्म है एक अटेंडेंस फॉर्म टाइप का रहेगा कि आप जाने वाले हैं वहाँ पर तो पहले से ही अपनी जो एक सीट वहाँ पर बुक कर सके, क्योंकि वैसे भी कोविड के तहत ये सब जो इम्पोर्टेंट किया गया है यहाँ पर। अब आगे चलते हैं तो ये जो देख सकते हैं हम प्लेसमेंट ड्राइव अटेंडेंस, तो ये फॉर्म भरने में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी तो मुझे आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। बेसिक सी जानकारी भरनी है, नेम है, फादर नेम है, यहाँ पर अपना जो ट्रेड डाल देना है चूज़ करके, ठीक है, जो भी है आपका। और उसके बाद में यहाँ पर जो select venue placement drive place, तो ये ऑटोमेटिक ही आ जाएगा, आपको यहाँ पर भरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहीं के लिए जो कैंपस निकाला जा रहा है रांटेक ITI रांची, यहाँ पर चौदह बारह दो हज़ार बीस ये कैंपस की डेट रही। और जो सेशन रहेगा वो इसको जैसा कि वैसे ही रखे रहने देना है आपको। अब आगे चलना है तो इंस्टीट्यूट में आपको जो ये ऑटोमेटिक ही है, और जो स्टेट अपना डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल देना है, व्हाट्सएप नंबर डाल देना है और ईमेल डाल करके सेंड पर क्लिक आपको कर देना है। तो यहाँ पर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही होगी फॉर्म डालने में तो मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।